नमस्कार आप देखरें वन्टीवी भारत और मैं हो आपके साथ शुभंकमाद आज दिपावली का पर्व है और आप तमाम दर्शकों एबम समस्देशवासियों को दिपावली की हाडिक बधाई एबम बहुत बहुत शुब कामना है आप तमाम दर्शकों को और ये तस्विरे देखिए शिंग्या में पूरी सिंग्या जो है सो इस दिपावली के मौके पर सज गई है और ये तस्विरे हनुमान मंदिर की जहां आप देखिए कि किस तरीके से सिंग्या हनुमान मंदिर को जो है सो सजाया गया है और ये जगमगाती शिंग्या की तस्व आप इस बख देख रहे हैं लगभग सारे आठ बजने वाले हैं और सारे आठ बजे का ये वक्त जहां जगमगाती ये पुड़ी सिंग्या आप इस बख देख सकते हैं यहां पर हर्वान मंदिल जो है किस तरीके से जगमगाता हुआ नदुमान है यहां पर जो तमाम जो भक्त हैं वो पुजा करने के लिए आए हुए हैं और सबसे पहले आपको हम बजरंग वली की दर्शन करवाते हैं आपको हनुमान जे की दर्शन करवाते हैं देखिए दिपावली के मौके पर किस तरीके से यह दीप जलता हुआ यह बजरंग वली की त यहां पर आये हुए हैं तमाम जो है शो जगमगाता यह शिंघ्या की तस्विर आप इस वक्त देख रहे हैं यहां पर किस तरीके से हर घरों पे जो है शो लाइटे लगी हुई नजर आ रही है हर दुकाने जो है शो सजी हुई है और अगे सारे आठ बजने का वक्त है और सभी दुकानदार जो है शो पुजा पाट की तयारियों में लगे हुए हैं और यह तस्विर हम आपको दिखाएंगे आज पुरा सिंगया बठान चौक से सुरूत करते हैं ए उसके बाद मालें परव को दिखाएंगे कि पुरी सिंगया इस दिपावली के मौकर पर्व को मना रहे हैं श्वक्त मे 700 गार बाधवाजर की ने तरिह देखे पूरा स्रिग्या जो है फिलता हूँ प्मांदा के लिए पुजा करने के लिए मंदिर जा रही हैं और फूजा पाट की जो है सो तयारी की जा रही है जगमगाता शिंग्या की तस्विरे आप इस वक देख रहे हैं यह कलाली चौक रोड की तस्विरे हम आपको दिखा रहे हैं इस वक इस तरीके से यह शिंख्या जगमगाता हुआ नजार आ रहा है तमाम दुकानदार जो हैशो शाप साफाई में लगे हुए हैं पुजा पाथ की जो हैशो तैयारी करने जा रहे हैं जबकि पुजा का जो हैशो वक्त भी हो चुका है यह देखिए यह शुपर बाजार की यह तस्वीर आप इस वक्त देख रहे हैं देखिए यहाँ जो हैशो तमाम दुकाने जो हैशो सजी भी है और अब हम कलाली चौक जो हैशो पहुंचने वाले है और यह देखिए यहाँ पर जो है शुपर तरों की दुकाने शुपर बाजार की दुकाने शुपर आप लाली चौक से हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं तो हम पहुंच चुके हैं इस वक्त कलाली चौक और कलाली चौक की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि देखिए किस तरह से जो है यहां पर जो बच्चे हैं वो पठाके जो है सो जला रहे हैं और पठाके की खरेदारी करते हुए देखे जा रहे हैं देखिए यह लाली चौक की यह तस्वीर अब चलिए अब आपको लेकर चलते हैं कि मैं बाजार थे जो है शो हमें अब हम आपको मैं सरकों से होते हम गली महलों से भी होकर जाएंगे गली महलों की भी हम आपको तस्वीर दिखाएंगे हमारे साथ लगातार बने रहिए देखते रहिए देखिए किस तरीके से जो है सो जगमगाता हुआ नजार आ रहा है यह शिंख्या लगभग लगभग जिखा जा रहा है कि सभी घरे जो है सो सजी यह नजाड आ ओप्सक्राइबद मतहर की सभी घरों पर डॉंट लगाई गहीं है और लिए सभी घर मुकान जो है 않गभाता नजार आ रहा है कि जगने की जगने के निपक दोटें भी कि जगने के यदिव और का भोगते है जगने हैं और आएए अब आपको हम उतरवारी टोल से हम आपको अंदर लेकर चलते हैं और आपको इस महले की तस्वीर दिखाएंगे देखिए यह सिंध्या की यह तस्वीरे सभी घर पूरी तरीकी से सजाई गई है यहां पर जो है सो देखिए कितना खुब्सूरत जो है सो हमारा सिंध्या जो है सो आज इस दिपावली के पर्व के मौके पर नजर आ रहा है पूरी सिंध्या जो है सो लाइटों से दीपों से जो है सो सज गई है यह पूरा सिंध्या जो देखिए कि यहां पर लगभग लगभग घरों में जो है शो लाइट लगाए गए हैं सभी घरों पर जो है शो लाइट लगाए गए हैं और सभी घर जो है कि देखिए यहां पर बच्चे जो है सो पटाखे जलाते हुए नजर आया है कि पूरा सिंग्या जगमगाता हुआ यह शिंग्या इस वक्त की तस्वीरे आप इस वक्त देख रहे हैं यहां पर हम गली महले से होकर गुजरते हुए इस वक्त जो है आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं है कि देखिए किस तरीके से जो है सो एक घरों को जो है सो सजाया गया है कि बहुत ही खुशूरत बहुत ही बढ़ियां जो है सो लग यह सिंग्या की तस्वीरे निकल कर आ रही है कि बहुत है कि यहां पर जो बच्ची लोग है वो पटाके जलाते वे नजर आ रही है कि देखिए हैं कि देखिए हैं कि देखिए हैं कि देखिए अब हम पहुंच सुके हैं लंका टूल महले में और यहां की तस्विर हम आपको देखाएंगे कि देखिए किस तरीके से इस महले को सजाया गया है हलांकि देखा जा रहा है कि सभी घरों में दीप जलते हुए देखिए जा रहा है और यह देखिए कि किस तरीके से जो है अब आपको हम लेकर चलते हैं अब गिरिट और मुहले से होकर जो है तो हम आपको दिखाएंगे वहां की तस्विर इस तो है यहां से अब गजर रहे हैं ऑगर आए कि अ चल्ड मह आरे खार अधे लिए ल्छिए ये टोल महला की तस्वीर है आप देखिए अब देखिए कि बहुत ही बहुतरीन तरीके से हरे के घरों को सजाया गिया है हरे कि घर जग्मगाता हुआ नजार आ रहा है कि तस्वीरों में देखिए यहां पर जो है सो बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है सुरिस्टी और मुहले के यह के घरों को जो है सजाया गया है और हम अब वह वापस से निकल चुके हैं सिग्या सुभास चौक पे हुआ Ger Vilasice देखिए यहां पर जो है सुरिसे का इंट पूराया जा रहा है इस तरीके से दिपावली के पर्व को मनारें आप लोग को किस तरीके दिपावली को मिना रहे हैं कैसा लग रहा है क्या कुछ शुब क्यूब का misuh यह आप देना चाहिए कि तरीके से दिपावली की पर्म को मना रहे हैं हैं है एक इस तरीके से दिपावली को सलिब्रेट कर रहे हैं सिंग्या में हम लोग सांती और सांती पूर्ण कर रहे हैं और हम मनाते हैं कि हम हर लोगों के बीच एक प्याता साथभावना बजुरा रहे समान जुरा रहे सांती का जो पर्तिक है कुछ याली मना रहे सब फुस रहे हैं क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे अपने समस्त मतलब नगर पंचाइट वासियों को समस्त प्रखंड वासियों को हम अपने तरब से यह संदेश देना चाहते हैं कि जिस तरह यह सांती का और हरतो लास का यह त्योहार है यह सब के जीवन में एक अच्छा पर्तिक बनके आए सब लोग सांती से इसी तरह खुशियाली बनाए धन्यवाद चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको तो यहां पर सिंख्या में बहुत ही बहत्तरीन तरीके से लोग दिपावली के पर्व को जो है सो सलीब्रेट कर रहे हैं लगवग लगवग जो है सो सभी घरों की हमने आपको तस्वीरे दिखाई लगवग लगवग घरों को जो है सो लाइटे से सजाई गई है फिपों से सजाया गया है और अब यह सिंग्या सुभास चौर्क की आप तस्वीरे देख रहे हैं यहां पर जो है सो सभी दुकाने जो है सो पूरी तरीके से सज़ गई है कुछ दुकाने सजनार रह गया है वहां दुकानों को भी जो है सो सजाया जा रहा है, पुझापाट का वक्त हो चुका है और पुझापाट की जो है सो सयारिया की जा रही है, यह देखिए यहां पर जो है सो अब यह सुभास टॉक की तस्विरे दिखा रहे हैं आपको, सभी यह और इस दिपावली को बहुत ही बहत्रीन तरीके से और भी अभी वक्त जब्सकारों आसे अरmittel बंजे से आने मंनाएंगे तो वो सारी तस्वीरे भी हम आपको कलेक्टर के हम आपको दिखाएंगे फिलाल हमारे साथ अब तक के लिए इतना ही हमारे साथ देखते रहिए आप तमाम दर्शकों को दिपावले की बहुत बहुत सुब कामना हैं बहुत बर बनाया आपको, thank you so much.